हेलो फ्रेंड्स, आज हम पार्ट वन में princess line Blouse का अस्तर पे cutting कैसे करते हैं वो मैं बताऊंगी और कैसे हम उसके पेपर cutting रखते हैं, कैसे रखा जाता है अस्तर पे और कैसे कट किया जाता है वो मैं आपको समझाऊंगी। अस्तर में एक दो साइड होती है, एक ओपन साइड और एक फोल्ड साइड। जो ग्रेन लाइन होती है तो वो दोनों किनार सामने सामने आनी चाहिए, जिसको हम ओपन साइड कहेंगे, और जिस साइड हम बैक नेक रखेंगे वो फोल्ड साइड पे रखेंगे, क्योंकि हमें गाज बटन पट्टी फ्रंट साइड करना है, इसलिए फ्रंट साइड जो नेक साइड है उसको हम ओपन साइड रखेंगे। अगर आपको गाज बटन पट्टी बैक साइड में रखना है तो आपको बैक वाला पार्ट ओपन साइड में रखना होगा, लेकिन इस ब्लाउज़ में हमें गाज हुक आई हमें फ्रंट साइड करना है, इसलिए फ्रंट साइड हमने ओपन साइड रखा है। साइड वाला पैनल हमने सेंटर में रख दिया, इसको अच्छे से पिनअप कर दिया। पिनअप करने के बाद टेलर चौक से इसको अच्छे से मार्किंग कर लिया। जो पेपर है उसी के अकॉर्डिंग करना है, उसे कम ज़्यादा नहीं करना है। तो साइड पैनल और फ्रंट पैनल को हम जब ज्वाइन करते हैं तो एक्स्ट्रा फैब्रिक जाता है, तो उसका हमें एक्स्ट्रा मार्जिन लेना होगा ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। फिर साइड पैनल को हमें मेज़र करके फ्रंट पैनल को भी चेक कर लेना है, वो उससे थोड़ा सा ज़्यादा है इसलिए उसको थोड़ा सा ज़्यादा मार्जिन लेके उसे ड्रॉ कर लेना है, ताकि जब भी हम फ्रंट और साइड पैनल जॉइंट करें तो कम ज़्यादा ना हो। इसका खास आप लोगों को ध्यान रखना है। अब इसे हम cutting कर देंगे। cutting में भी ये ध्यान रखना है कि जितना हमने मार्किंग किया है उतना ही हमको कट करना है, उससे ना तो कम कट करना है ना ही तो ज़्यादा और एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है। अगर जो भी हमने मार्किंग किया है उससे हम खुद से कुछ एक्स्ट्रा कट करते हैं तो आपका जो भी ब्लाउज़ का मेज़रमेंट है वो सारा मेज़रमेंट चेंज हो जाएगा, आपको समझ ही नहीं आएगा कि ये कम ज़्यादा कैसे हो गया। तो जो भी पेपर cutting रखा है सेम उसी के अकॉर्डिंग आपको कट कर देना है। तो ये सारे पैनल मैंने कट कर दिए। कट करने के बाद देखो ये इस तरह से दिख रहा है, बैक फ्रंट और साइड पैनल। अब हम मेन फैब्रिक पे कट करेंगे। मेन फैब्रिक पे कट करने के लिए कपड़ा हमेशा हमें उल्टा रखना होता है, सीधी साइड पे हमें मार्किंग नहीं करनी होती है। तो सेम पहले बैक पार्ट हम रखेंगे, उसको पिन अप करेंगे, फिर फ्रंट पार्ट नेक वाला रखेंगे, उसको भी पिन अप कर लेंगे और उसके बाद साइड पैनल रख के पिन अप करके हम तीनों पार्ट को अच्छे से कट कर देंगे। तो जब हम मेन फैब्रिक पे कट करते हैं तो हमें चारों तरफ से एक्स्ट्रा 0.5 जितना एक्स्ट्रा फैब्रिक रख के काटना होता है, ताकि हम जब अस्तर ज्वाइन करें तो वो अच्छे से ज्वाइंट हो जाए।
तो सारे पैनल में चारों तरफ से ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव जितना एक्स्ट्रा फैब्रिक रख के cutting करना है। अभी तीनों पैनल का हमने कट कर दिया है। तो आज के वीडियो में इतना ही।